खंडेराव की युवा सोच ने एक बार फिर से उठा दिया सवाल। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। तो विजयदशमी की तैयारी चल रही है वाड़े के अंदर, सब लोग बहुत खुश हैं। जो नहीं खुश हैं वो भी खुश होने की कोशिश कर रहे हैं और स्थितियों को संभालने की कोशिश कर रहे हैं। मगर इसी के बीच में जब कुछ होता है, जैसे कि पूजा होती है, पूजा में बातचीत होती है, उसी बातचीत में अपनी अपनी सोच के साथ सब लोग वहां पे मौजूद होते हैं। कुछ सोच को व्यक्त करते हैं, कुछ अंदर ही अंदर बातों को रख लेते हैं। ऐसा ही कुछ मंजर देखने को मिला हमें इस प्रोमो में, जो हम देखेंगे आज के एपिसोड में। चलिए बात करते हैं इसके ऊपर, बात करते हैं खंडेराव की सोच के ऊपर। तो बात करने से पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो खंडेराव, मल्हार राव होलकर और बाकी सारे परिवार वाले वहीं पे खड़े हैं, गौतमा, aahilya सब लोग खड़े हैं और पूजा हो रही है शस्त्रों की। और वहां पे जो प्रथा चली आई है उस प्रथा के चलते हुए मल्हार राव होलकर बताते हैं कि क्यों ये पूजा होती है शस्त्रों की और क्यों हम लोग इसको इतना मानते हैं। और उसमें ये पता चलता है कि जो पांडव थे उन्होंने ये प्रथा शुरू की थी जब अज्ञातवास से वो वापस आए थे, उन्होंने शस्त्र निकाले थे अपने और उनकी पूजा की थी। और जब वो पूजा करते हैं, मल्हार राव होलकर साहब जब पूजा करते हैं तो वो इसके साथ खंडेराव को एक हल्की सी लुक देते हुए कुछ बातें कहते हैं, जिससे सीधा-सीधा ये पता चलता है कि वो कह तो सबको रहे हैं, मगर ज्यादा जो बात कहने की कोशिश या समझाने की कोशिश कर रहे हैं वो अपने पुत्र को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि शस्त्र क-, को अपने हाथ में रखते हुए क्या भावना होनी चाहिए। यहाँ पे वो बात करते हैं कि जब शस्त्र हम लोग हाथ में रखते हैं तो बहुत सारी चीजें होती हैं, मगर सबसे जरूरी है संयम। संयम का ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों बाकी सब लोग तो हाँ सर हिलाते हैं, हाँ में सर हिलाते हैं, जो हमेशा से ही हिलाते हैं कि शासक बोल रहे हैं, राजा बोल रहे हैं तो सर हाँ में ही हिलाना है, तो वही सब लोग करते हुए नजर आते हैं। मगर aahilya जो है खंडेराव के एक्सप्रेशंस को ताड़ जाती है, उसको समझ में आ जाता है कि अब कुछ ये बोलने वाले हैं। और खंडेराव बिना ही कुछ पॉज लिए हुए अपनी बात कह देते हैं कि बाबा साहिब इससे मैं आपके साथ जो है सहमत नहीं हूं। और वो कहते हैं कि संयम, अगर हथियार उठा के हम संयम रखें तो दुश्मनों को मौका मिल जाता है सोचने का कि क्या करना है आगे। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे जो ये पूरा मैंने आपको एक्सप्लेन किया, जो आप आगे देखेंगे भी आने वाले एपिसोड में, मगर इस पूरे से मुझे सिर्फ एक चीज समझ में आई है कि जो खंडेराव ने अपनी बात कही है उस बात में कुछ गलत नहीं है।
संयम का मतलब उन्होंने अपने तरीके से लिया है और मल्हार राव होलकर ने अपने तरीके से संयम की बात कही है। उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से कहा है, जो उन्होंने युद्ध लड़े हैं उसमें कहा है, उन्होंने संयम की बात की है कि संयम मतलब उस समय उनको ये सोचना चाहिए वार करने से पहले कि हम वार कर रहे हैं तो जो वार है वो कैसे होना चाहिए और किस पर होना चाहिए, ये सब बातें वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि शस्त्र उठाते या शस्त्र जब हाथ में होता है तो इस तरह से संयम से काम लेना चाहिए। अब खंडेराव की युवा सोच क्या कहती है कि अगर सामने कोई दुश्मन खड़ा है और हम संयम रख के सोच रहे हैं तो दुश्मन हम पे वार कर देगा। तो अपने अपने तरीके से दोनों ने बात कही है, दोनों ही सही हैं, मगर यहाँ पे अगर खंडेराव कोई नई सोच की बात करते हैं तो वो हैरानी नहीं होनी चाहिए, उसमें उस सोच को और समझने की जरूरत होनी चाहिए, उस पे एक डायलॉग होना चाहिए ताकि उस सोच को भी समझो जो युवा पीढ़ी लेके आ रही है, ताकि और इम्प्रूवमेंट हो। पुरानी चीजों को भी लेके चलो साथ में, मगर नई चीजों का भी स्वागत करना चाहिए। मेरा ये इस प्रोमो से ये मेरा मतलब था जो मैंने समझा। बाकी आप लोग क्या समझते हैं, आप लोग क्या सोचते हैं, आपके ऊपर पूरा comment सेक्शन है, आप बताइएगा। और बाकी पूरा एपिसोड देखने के बाद फिर से इस पे जरूर बात होगी, क्योंकि आगे मल्हार राव होलकर भी इसके ऊपर कोई टिप्पणी जरूर करेंगे। कैसा लगा आपको comment करके बताइए। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.